आईटीसी ये स्टॉक है सुर्खियों में और दो वजह से।
हम्म।
पहली वजह मैं बता दूं आपको कि एक तो सिंगल सिगरेट्स की बिक्री पर रोक लग सकती है, जिसमें ज्यादा, जिससे रिलेटेड काफी कुछ जानकारी बंसल जी के पास है, लेकिन और ज्यादा जानकारी के लिए चलते हैं वरुण के पास।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
वरुण, आपके पास बंसल जी से भी ज्यादा जानकारी है?
थोड़ी ज्यादा है अनिल जी, बट ये जानकारी इसके लिए वो भी बता देता हूँ।
एक मिनट, एक मिनट, एक नहीं नहीं, वो तो हम पूछेंगे तब बताओगे ना, अभी कैसे बताओ? बंसल जी, इनके पास सिंगल सिगरेट की बिक्री को लेकर आपसे ज्यादा जानकारी है, इसे क्या माना जाए?
अरे
अनिल जी, आप इनसे पूछे, देखिए अनिल जी, मैंने तो सुबह बहुत कुछ बताया था और एक चीज और बताता हूँ अनिल जी।
हाँ जी,
अनिल जी, हम तो उस एज के अनिल जी ने वो सिगरेट के पैक बिना सिगरेट पीते हुए अनिल जी, मैं टी टोटलर हूँ, मतलब कि सिगरेट नहीं पीता हूँ अनिल जी, बट सिगरेट के डब्बे से ना वो पेन स्टैंड बनाना भी आता है। तो अनिल जी पूरा इनसाइड आउटसाइड मालूम है। और जैसा भी कुणाल जी ने भी आरोप लगाया था कि प्रिया के बाहर अनिल जी बैठा रहता हूं मैं वहां पर, तो वहां अनिल जी अकेला नहीं बैठता हूँ, पूरे एचयूएफ के साथ बैठता हूँ अपने, तो रिसर्च करता हूँ अनिल जी। तो मेरे को लगता नहीं है कि, अ, वरुण के पास अनिल जी मेरे से ज्यादा जानकारी होगी।
ओके।
चैलेंज आ गया है तो।
प्रिया मतलब प्रिया सिनेमा है दिल्ली में।
हाँ।
हाँ, हाँ, मतलब कोई सोचे कि प्रिया कोई है जिनके घर के बाहर बैठते हैं, कहाँ बैठते हैं, तो दर्शकों की जानकारी के लिए मैं क्लियर नहीं, नहीं फिर बोलेंगे मीडिया के स्टेटमेंट को तोड़, तोड़, मीडिया ने स्टेटमेंट को तोड़ मरोड़ के पेश किया, बंसल जी आरोप लगा देंगे।
पेश
बंसल जी, प्रिया थिएटर प्रिया सिनेमा वही ना?
नहीं अनिल जी, आपने बिल्कुल अनिल जी बचा लिया अनिल जी, ये तो दिक्कत हो जाती बहुत बड़ी।
बी स्पेसिफिक, मेरा तो काम ही है बचाने का, चाहे रिटेल इन्वेस्टर हो चाहे हमारे एक्सपर्ट, कोशिश यही करता हूं।
एक्सपर्ट्स हो।
आइए बता रहे हैं अब वरुण आपको पूरी डिटेल्स।
हाँ अनिल जी, तो ना मैं सिगरेट पीता हूँ, ना मैं प्रिया थिएटर के बाहर बैठ के डब्बे बनाता हूँ, लेकिन हाँ आ, क्योंकि पिछले काफी सालों से लगातार ये खबरें आती रहती है, इसके लिए डिटेल्स थोड़ी ज्यादा है। और वो खबर ये है कि जल सरकार जो है, जो खुली सिगरेट बिकती, बिकती है उस पर बैन लगाने जा रही है। हालांकि ये खबरें हमेशा आती रहती है, फिर ये खबर आई है और इस बार कहा जा रहा है, कुछ रिपोर्ट से सजेस्ट कर रही है कि पार्लियामेंट की जो स्टैंडिंग समिति है वो दरअसल सरकार को ये सुझाव दे सकती है कि आप जो खुली सिगरेट्स है उन पे पूरी तरह से बैन लगा दे। और देखिए, ये खबर इसके पहले भी लगातार आती रही है, कुछ स्टेट्स ने यहाँ बैन भी लगाया है, लेकिन कोई इसका इंपैक्ट बड़ा देखने मिला नहीं है। कंपनी के लिए इसके लिए जरूरी है क्योंकि कंपनी के कुल आय में से 40 से 45% जो है वो सिगरेट से आती है और कुल एबिटा में से अगर आप देखेंगे तो 75 से 80% के आसपास जो है वो केवल सिगरेट से आता है। और इसके पहले भी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और कर्नाटका ऑलरेडी लूज सिगरेट पे बैन लगा चुके हैं और इसका कोई बड़ा इंपैक्ट अगर आप देखेंगे तो सिगरेट के वॉल्यूम्स पे हुआ नहीं है। अब इनको क्यों लगाना पड़ा? क्योंकि डब्ल्यू एच ओ के कुछ आंकड़े हैं, उसके मुताबिक अगर आप देखेंगे तो देश में हर साल करीब साढ़े छह करोड़ लोग जो है सिगरेट पीते हैं। सिगरेट से ज्यादा इस्तेमाल टोबैको का दूसरे प्रोडक्ट्स का होता है, जहां पे देश के करीब 26 करोड़ लोग जो है वो टोबैको का इस्तेमाल करते हैं और कैंसर से जो मरने वाले लोग हैं उनमें से करीब 21% जो है केवल तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं इसके लिए मरते हैं। इनफैक्ट डब्ल्यू एच ओ का एक आंकड़ा है जो कि कहता है कि 16 से चौसठ साल की उम्र के जो भारतीय हैं सिगरेट पीने के कैटेगरी में ये दुनिया में नंबर टू पे है। इसके लिए डब्ल्यू एच ओ ने यह भी कहा था कि जो आप टैक्स लगाते हो फिलहाल चौसठ परसेंट के आसपास का है, उसको पचहत्तर परसेंट कर दिया जाए। हालांकि अभी तक हुआ नहीं है, लेकिन ये सब कारण है जिसकी वजह से आप देखते हैं कि लगातार स्टेट्स भी कर रहे, करते जा रहे हैं लूज सिगरेट पे बैन। और अब माना यह जा रहा है कि पार्लियामेंट की जो स्टैंडिंग कमेटी है उन्होंने भी ये सुझाव दिया है। हालांकि कितना लगेगा कितना नहीं लगेगा, क्योंकि हमेशा बजट के पहले इस तरह की स्टोरी आईटीसी के लिए आती रहती है, उसका रिएक्शन आप इस स्टॉक पे देखते रहते हैं। इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि थोड़ी रिसर्च इसके लिए ज्यादा है मेरे
हम्म इंटरेस्टिंग। तो ये है आपके लिए थोड़ी रिसर्च की जरूरत है और इस पर रिसर्च भी तैयार है। आप रिसर्च बार बार कह रहे हैं तो रिसर्च भी तैयार है।
बिल्कुल।
MSCI World Tobacco Index पर एक बेहद खास रिसर्च लेकर आया है और ये रिसर्च नूपुर लेकर आ रही है। नूपुर बताइए ऐसी क्या खास रिसर्च है?
सर खास ये है कि अ, कम करना चाहिए पर
अच्छा, वर्ल्ड टोबैको डे कब है?
वर्ल्ड टोबैको डे
नहीं?
नहीं पता।
अच्छा नहीं,
सर यूज नहीं करते तो इतना फोकस भी नहीं किया।
अच्छा, सबसे पहले चांद पे कौन गया था?
अरे सर जी क्या आप टेस्ट कर रहे हो, इक्विटी रिसर्च टेस्ट कर रहे हो,
<laughs> ऐसे जाना जरूरी थोड़ी है, यहीं से भी पता चलता है।
थर्टी फर्स्ट में गूगल
हाँ? इकतीस में, हाँ, इकतीस में।
हम्म।
चलिए फिर तो world no
world no tobacco day
No but not
tobacco day, हाँ वर्ल्ड टोबैको डे तो क्या ही होगा, नो टोबैको डे मतलब हाँ नो टोबैको डे, नो टोबैको, जिस दिन एक दिन के लिए छुट्टी रखें।
नो उल्टा हो जाएगा।
राइट.
ओके, तो बताइए एमएससीआई की रिपोर्ट क्या कह रही है?
सर यूज नहीं करना चाहिए प्रोडक्ट कैसे तो वरुण ने बता दिया, लेकिन एमएससीआई की रिपोर्ट ये कह रही है कि शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट इन stocks में आ रहा है, क्योंकि ये सिन stocks होते हैं और इनमें ईएसजी का जो कॉन्सेप्ट आया था वो शायद थोड़ा सा अब फीका पड़ता नजर आ रहा है, क्योंकि अगर हम एक, इस साल का परफॉर्मेंस देखें तो MSCI World Tobacco Index में आपको करीबन 10% का रिटर्न दिखेगा वाईटीडी, और एक साल का भी चार्ट देखें तो 22% की ग्रोथ है। और एमएससीआई वर्ल्ड से इसे कंपेयर करेंगे तो वहां पे नेगेटिव रिटर्न था, इस पिछले साल से लेके अब तक 11% का नेगेटिव रिटर्न आपको नजर आएगा। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके जो टॉप 5 कॉन्स्टिट्यूट है उसमें फिलिप मॉरिस इंटरनेशनल आता है जिसका 41% का वेटेज है। अब इस स्टॉक का हम हमने ट्रैक किया तो वहां पे पता चला कि इस महीने में ये स्टॉक 10% ऊपर है और इस साल में इस स्टॉक ने करीबन 14% का रिटर्न दिया है। अगर 5 साल का देखेंगे इसका चार्ट तो वहां पे नेगेटिव रिटर्न है। तो जो भी मोमेंटम इन टोबैको कंपनीज में दिख रहा है वो इस साल ही नजर आया है। अब ये कंपनी हमारे यहाँ पे किससे रिलेटेड है तो गॉडफ्रे फिलिप्स में इसका 25% की हिस्सेदारी है और इंटरेस्टिंगली गॉडफ्रे फिलिप्स का स्टॉक पिछले 5 दिन में 16% ऊपर है और पिछले एक महीने में वहां पे 20 परसेंट की मूव दिखी है। तो इंटरेस्टिंग बात यह है कि अब वापस से इन, इन stocks में खरीदारी आ रही है अक्रॉस द ग्लोब और इन जो इमर, ये तो डेवलप मार्केट में आ गया वर्ल्ड टोबैको, अगर इमर्जिंग मार्केट का भी देखें MSCI all country world index जहाँ पे आईटीसी पार्ट है वो भी वहां पे तीन परसेंट का वेटेज रखता है। तो अक्रॉस द ग्लोब आपको इन सिन stocks में अब खरीदारी नजर आ रही है।
हम्म, ये इंटरेस्टिंग है। एक तरफ हम देख रहे हैं टाइटनिंग होगी इनकी सेल को लेकर, बट दूसरी तरफ बाजार का इंटरेस्ट इन सारे काउंटर्स में आपको बढ़ते हुए दिख रहा है। बट फिलहाल आईटीसी इसको रखें आप अपने रेडार पर, और काफी एक्टिव ये काउंटर हो रहा है, काफी।